और एक खुब्सूराद अशाओ और एक रण गुद रणिंग बेट्विन देखेट अतुल नो बाल का इशारा अंपार की तरफ से और एक रण दो रण अपने टीम के लिए आड़ कर चुके है खुब्सूराच शौड और एक ही रण से संथूश होना पड़ेगा संजेगो जिम्मेदारी से बैटिंग करते हुए दोनों बल्ले बाज अपने टीम के लिए नो बाल का इशारा अंपार अंपार की तरफ से फ्री हिट फ्री हिट का फाइदा नहीं उटा पाए अतुल एक रण से बढ़ता वास्कूर एक रण से फिर से एक बार संदूश्ट होना पड़ेगा एक अच्छी शुरुवात साउंड सूपर किंग्स की और एक एक रण देखें क्या करते हैं खुबसूरत गेंग खुबसूरत गेंग और एक ओवर के समाफदी के बाद आठ रण बिना कोई विकेट के नुक्सान पर आठ रण बिना कोई विकेट के नुक्सान पर सेकेंड और लेक्यार एप पार्थ अपने टीम के लिए सामना करेंगे आतुल एक अच्छी शुरुवात और एक मोका गवा दिया है आपे रैक टाइटन्स ने संजे अपने टीम के लिए क्या करेंगे और ये खुब्सूरत साथ हेलिकॉप्टर शॉट छे रण वाड़ शॉट बाई संजे और ये नो बॉल नो बॉल का इशर आमपायर की तरफ से फ्री हिट देखिए फ्री हिट का फिर से एक बार फ्री हिट का कोई फाइदा नहीं उठा भाएंगे लेकिन एक रुण से संतुष्ट होना पड़ेगा अतुल को और ये कैच रॉप क्या ये कैच छुटना अपने टीम को महंगा साबित हो सकता है और एक रन के साथ एक समझदारी की बारी खेल रहे हैं दोनों बल्ले बाद टीम का स्कोर आगे लेके जाने की लिए मदद बहुत अच्छी गुगली पार की द्वारा दोर के समझद की बाद 20 रन बिना कोई विकेट के नुक्सान पर एक अच्छी शुरुवत दोनों उपनर ने अपने टीम के लिए दी है थर्ड और लेके आएंगे भव्यान सामना करेंगे अतुल अटुल कि फ्री इट कि अ कि अ बहुत ही खुबसुरत गेंड बिल्कुल समझ में ने आई अधुल को और एक बार खुबसुरत गेंड बव्यान अपने टीम के लिए अच्छा कर रहे है रन रखने की कोशिश और एक शॉर्ट लेकिन लोट आउट अब सामना करेंगे संजय एक अच्छी शुरुवात दोनों बल्लों बाजोने खुबसूरत दोनों की रनिंग बिट्वीन भी काफी अच्छी दिख रहे हैं आप है अतुल वाइड बॉल एक अतिरिक तरन फिर से एक बार उपर की जरफ मार के एक रन पूरा कर लिया संजय एक समझदार बारी खेल रहे है अपने टीम के लिए खुबसूरत चाहिए वाड़ शॉर्ट बाई संजय टीन ओर के बाद स्कोर हो चुका है 31 एक अच्छी स्टार्ट दे चुके अपने टीम के लिए दोनों ओपनर्स थर्टीवन फोनों लॉस चाहता ओवर लेकर आ रहे खुद टीम के कप्तान धनेश एक विकेट की जरूर दे टीम को इसले खुद धनेश और पहले बाल में वाड़ बॉल एक कैप्टन अपने टीम के लिए जो कर सकता है वो दिखा दिया है दनेश ने दनेश ने बता दिया है कि वो क्यों कैप्टन है इस टीम के पहले गेन पर आउट करके हिट इन श्राइक पे हिट इन फिर से एक बार चोकाने वाला गेन और एक रन दोड़ के संजे सेट बल्ले बाद संजे स्ट्राइक पे और संजे ने काफी खुपसूरत शॉर्ण लगा के छे रन और शॉर्ण बाई संजे एक रन चूरा ले आए अपने टीम के लिए संजे काफी खुपसूरत बैटिंग कर रहे है एक समझदार वाली इनिंग देखने मिल रही है सभी दर्शकों को और ये एक लेकिन दूसरी और से विकेट किर रहे है संजे काफी नेराश है एक अच्छा खिलाडी यहां पर गवा दिया है द्वेश नियुद बैट्समान कर दूस्तूप दनेश एक खुबसूरत गेन बाजी करके दो विकेट ले चुके है कौस्तूप ओव एक बहतरीन कमबेक किर दिया यहां पर रैक टाइटन्स ने ओवर की समापती स्कोर हूँ चुका है थर्टी नाइन फोर टू एक मेंट झाल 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 चार ओर के बाद 37 फर टू भव्यान फिर से एक बार दूसरी ओर लेके आ रहे अपने टीम के लिए स्ट्राइक पर सेड़ बल्ले बाद संजय भव्यान अपने दूसरी ओर लेके आ रहे हैं एक अच्छी समझदार वाली इनिंग खेल रहे हैं संजय अपने टीम के लिए और एक बड़ा विकेट मिला है बहुत ही बड़ा जटका साउन सुपर किंग्स के लिए अभी पारी को संभालना होगा आने वाले बल्ले बादों को एक खुपसूरत असा कैच लिया है धनेश कैप्टन नियो बैट्समन निरव दोनों ने बल्ले बादों एक खुपसूरत गिंग बीट कर दिया है निरव को इस चार रन के साथ बहुत ही खुपसूरत चोगा निरव के बल्ले से और एक रन के साथ एक रन और आड़ हुआ है अपने टीम में स्टाइक पे कउस्तू देखेंगे अपने टीम के लिए दोनों बल्ले बाद कितना तक कहा तक स्कोर लेके जा रहे ऐसे बार एक रन के साथ और किसम आपती अज़ा अग्याओ लेक्ष्ण गया है अग्याओ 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 पाँच ओर के बाद टीम का स्कोर है 43 43 फर टू मनिश एक डॉट बॉल के साथ समझदारी वाली इनिंग खेल रहे काउसुब आखरी तीन ओर बचे लेकिन फिर से एक बार मारने की कोशिश और यहां पर थोड़ी सी दो फिल्डरों के बीच में थोड़ी सी अन्बनिवा भी आप यहां निरव निरव ने सुन बहुती अच्छा और यह काच और एक विकेट खोदी आई साउंड शूपर किंग्स ने बैक राक टाइटन्स ने एक भूद ही अच्छा कमबक किया है मनिश स्ट्राइक पे नए वल्लेबाद मनिश और मनिश ने पहले ही गेट में छे बार के बहुती अच्छा शौड यहां पे मनिश का वाड़ शौड वाई मनिश फिर से एक बार गैप में बाने की कोशिश और एक रण के साथ संदुश्ट होना पड़ेगा काउस्तूम अपने टीम के लिए एक समझदार वाली इनिंग खेल रहे हैं छे और के बाद स्कोर हो चुगा है 5444 अमपार काईशना नो बोल अमपार काईशना नो बोल पोल कैप्टन दनिश अपने टीम के लिए और फिर से लेकिन यहाँ पर नो बॉल पर फ्रीड मिलाता लेकिन फ्रीड का फाइदा नहीं उटा पए और रान आउट भी हो चुके है कि दो बैट मंकल पेश डिफेंड किया है कि फिर से एक बार बहुत ही अच्छी के इंद बाजी कर रहे है कैप्टन दनेश अपने टीम के लिए और बहुत ही अच्छ आप्सूलिट शिक्सर याँ पर कल पेश ने अपने टीम के लिए स्कोर आगे बढ़ता हुआ बहुत ही अच्छी गेंद बाजी एक रन के साथ संतुस्टोना पड़ेगा धनेश ने काफी अच्छी गेंद बाजी किये हैं आपे कप्तानी बारी कप्तानी गेंद बाजी कर रहे हैं अपने टीम के लिए स्ट्राइक पे कलपेश गेन बजी करेंगे दनेश कैप्टन बहुत यह अच्छा गेन थी लेकिन एक रन मिल पाएगा और ओवर की समापती 64 for 5 विकेट्स करेंगे अखरी गेन बजी अखरी ओवर लेके आ रहे हैं जैश करेंगे आखरी ओवर जैश बॉलर ने में जैश सामना करेंगे कलपेश देखिए आखरी ओर में क्या कर सकते हैं दोनों के बल्ले बाज लेकिन ठीक से कनेक्ट नहीं हुआ और डॉट बॉल के साथ बहुत ही अच्छी गिन बाजी कर रहे हैं जैश कम से कम स्कोर में रोकना चाहेंगे और ये कैश शुटा है और अच्छी गिन बाजी एक आखरी ओर में ज्यादा रन नहीं मिल पा रहे हैं देखेंगे आखरी चार गेंदों में मनीश अपने टीम के लिए क्या करते हैं खुबसूरत और ये मिस विल्डिंग और ये इंजित फोर वाड़ शॉर्ट स्टेट राइव बाए मनीश और ठीक से कनेक्ट नहीं हुआ डॉट बॉल दो गिन दे बाकी है लाज्ट टू बॉल्ट फिर से एक बार कोई रन नहीं आकरी गिन रन आउट आकरी गिन पूर में बहुती अच्छी गिन बाजी किये आपे जहेश ने अपने टीम के लिए और स्कोर को रेक टाइटन्स को जीत के लिए आठ ओवर में 70 रन का टार्गेट आया है 70 रन्स तू विन इन एट ओवर्स आठ ओर में 70 रन का पिछा करना है रेक टाइटन्स को जीत के लिए श्राइक पे ओमकार नॉन श्राइक पे पार्थ 48 बोल्स 70 रन्स तू विन कर्स्तू एक एक्स्पिरियंस बॉलर साउंड्स उपर गिंग्स की दरफ से आप साउंड्स उपर गिंग्स के कप्तान खुट पहली और लेके आ रहे हैं श्राइक पे ओमकार पहला ही गेंड वाइड बॉल्स खादा खोला है रैक टाइटन्स का एक रन के साथ और उंकार ने बहुत एक खुब सुरट शेक्स अप्सुलेट सिक्स और नो बॉल का इशारा अंपायर का फ्रेट के साथ फ्रेट का ठीक से फाइड़ा नहीं उठाबाएं आपे और बहुत ही अच्छी रनिंग पार्थ अब श्राइक पर रहेंगे पार्थ समझदारी के साथ डिफेंस किया है पार्थ ने ओ एन जे फोर बाए पार्थ अ ब्यूटिफल श्राइड बाए पार्थ अड़िग फोर रन्स तो इस टीम ओ प्यूटिफल बाल अंपार्थ नो बाल का इशारा दिया है लेगा अंपार्थ ने फ्रीड रहेगा एक खुब्सूरा शॉट लेकिन एक रन से संट्विस्ट होना पड़ेगा ओमकार वन बाल तो गो एक अच्छी शुरुआत दोनों ओपनिंग बल्ले बाजोंने फिर से एक बार खुब्सूरण डिफेंस एक और के समप्ति के बाद स्कोर हो चुका है फंद्रा बिना कोई लिकेट के नुक्सान पर अभी भी पच्छपन रन की जरूरत है बायालीस गिंदो में 53 जरूर्ण तुविन फोटी डूल्स तुविन फोटी डूल्स दूसरी ओर लिक यारे देवां और बाई लिगेंड चार एजए फोर इस तीम बापार्थ फिर से एक बार और योग विकेट कवा दिया आए आपे देवांग ने बहुत अच्छी गेंड डाली थी लो आकर और पहला विकेट खोड़ चुके है रैक टाइटन्स साउन्स स्ट्राइकर्स को अगर ये मैच जितना है तो जल से जल कुछ विकेट लेने होंगे क्योंकि रन रेट में ज्यादा डिफरेंट नहीं है नए वल्ले बास धनेश कैपटन धनेश देखेंगे अपने टीम के लिए क्या करते है कप्तानी बारी खेलने की कोशिश और एक रन के साथ और खुबसूरत फिल्डिंग संजे ओमकार खुबसूरत गेन देवांग यही करना होगा साउन्स स्ट्राइकर्स को मैच जितने के लिए फिर से एक बार खुबसूरत शॉर्ड लेकिन एक रन से संदूश्ट होना पड़ेगा यहाँ पे दो वर के बाद 25 रन 25 लॉस ऑफ वन विकेट 36 गेंडों में 45 रनों की ज़रूरत विकेट की तलाश साउन्स स्राइकर को और अपने एक्स्पिरियंस और अच्छी बल्ले बाजी के साथ अभी गेन बाजी करने आए संजे और ये और ये बिस कम्यूनिकेशन और दनेश एक बड़ा विकेट खो दिया है बहुती बड़ा जटका यहाँ पे मैं रैक टाइटन्स को एक मिस कम्यूनिकेशन हुआ यहाँ पे और बड़ा छटका लगा है रैक टाइटन्स को नए बल्ले बाज भव्यान सामने गेन बाजी करेंगे एक्स्पिरियंस गेन बाज संजे भव्यान श्राइक पे भव्यान देखेंगे अपने टीम के लिए क्या करेंगे वेरी वेल लेफ्ट भाय भव्यान बहुत एच्छी गेन बाजी यहाँ पे अच्छा क्रिकेट देखने मिल रहे हाँ पे फिर से बाल वेरी गुड डिफेंस और यह खुपसूरत शर्ण लेकिन कोई रण नहीं मिलेगा फिर से एक बार अच्छी गेन बाजी बल्ले बाजी के साथ गेन बाजी में भी कमाल दिखा रहे हैं संजे अपने टीम के लिए और एक डॉड बाल वाटन ओवा एक पावर प्ले ओवर और यह मैच का पहला मेडन ओवर डाला है संजे ने पावर ओवर ऑँ पैताली सरणों की आवशक्ता गेन बचे थीस 30 बाल्स 45 रण्स रिक्वाइट कि कमाल की गेन बाजी किये संजे ने एक अच्छी तरह से कमबक किया है आपे साउंड स्राइकर्स ने गेन बाजी पे देवांग पावर वह रहे हैं एक अच्छी रणिंग यहां पर एक रन चुरा लिया है अपने टीम के लिए बहुव्यान और एक खूपसुरत रणाउट और एक विकेट को आए रणिंग बिट्विन दे विकेट यहां पर मैक टाइटन्स की रैक टाइटन्स की अच्छी नहीं लग रही है और एक रन आउट नया बल्लेबाज देव ओमकार को कुछ अपने टीम के लिए करना होगा अगर मैच को जीत की और ले और एक रन चुरा लिए अपने टीम के लिए को बहुत ही अच्छी गिनबाजी कर रहे हैं यहां पर साउंट स्राइकर्स एक अच्छा कंबेक आफ्टर फर्स्ट ओवर्ट बहुत ही अच्छा डिफेंस यहां पर समझदारी की बल्ले बाजी और यह च्छे रन अप्सुल्ट शिक्स अप्सुल्ट शिक्स यहां पर ओर शोर्ड वाइट का इशा राम पायर का स्कोर बढ़ता हुआ पहुत अच्छी समझदार इनिंग पाइट के बाद पार्ड शोर्ची समझदार इनिग पहुत अच्छी अच्छी पाइए अच्छी अच्छी पाद्वें एफज़ का इनिप पाइट के बाद के बाद शोर्चीएट लॉस आफ त्री विकेट्स फिर से गेन बाजी पे आ रहे हैं संजे और पहले ही गेन बच्चाओ का ओमकार अपने टीम के लिए लाज तक खड़े होना चाहते है और गैप में एक रन के साथ एक रन चुडा लिया है अपने टीम के लिए दो गिंदों में पाच रन आ चुके है थोड़ा सा प्रेशर हलका हुआ है रेक्स टाइटन्स का संजे सामना करेंगे देव थोड़ी सी फिल्डिंग में परिवर्दन कर रहे हैं आपे कैप्टेन संजे वाइट का इशारा दोड़ वाल तीन गिंदे हो चुकी है फिर से एक बार वाइट और यहां पर कट कर के गोड़ रनिंग एक रंचुरा लिया है दो गिंदे बाकी और एक दोब रॉणल वाल आख्री क्यिंदे चार एक वाईट गिंदे लाजन और एक रंट के साथ ऑ़र की समाप्ती कि अध्रा गेंदों में 23 रोनों की आउशक्ता साउंड स्राइकर्स को विकेट की आउशक्ता है कि अधिन ने गिन बाज और यह बहुती बड़ी गल्ती हुए यहां पर उमकार को ओमकार की तरफ से पहले गिन पे इदिन ने अपना विकेट लेके एक जटका दे दिया है रैक टाइटन्स को सत्रा बॉल तेईस रन मैच काफी रोमांचक हो रहा है आपे साउंड स्राइकर्स ने बहुती अच्छी तरह कमबेक किया है मनीश नए बल्ले बाज और एक रन के साथ स्कोर बढ़ा गाए सोला गेंदों में 22 रणों की आवशक्ता और अच्छी अच्छी डिफेंस याँ पे पंदरा गेंद बाइस रन फिर से एक बाड़ बाल प्रेशर बढ़ता हुआ चौदा गेंद 22 रन अंबर का इशारा वाइड और यह बहुत ही सुन्दर लेकिन हाड लग एक अच्छा गैप में फटका मारा था लेकिन एक रन से संतुष्ट होना पड़ेगा मनिश पचास रन हो चुके है टीम के और खुबसूरत फिल्डिंग संजे यहाँ पे लेकिन गलत जगह पे त्रो किया था एक रन एड़ हुआ शिक्स ओवर्स फिफ्टी वन लॉस ओफ फोर विकेट्स बारा गिंदो में उननीस रन नया गिंदबाद से यहाँ पे आया है परेश मनिश और देव बारा गिंदो में उननीस रनों के आउशकता है पहला ही गिंदबे अच्छा शॉट मार के एक रन कंप्लीट कर दिया है मैच काफी रोमान चग हो चुका है देखेंगे देव किस तरह से और यह एक रन चुड़ा लिया है लेकिन बहुत ही अच्छी गिंदबाजी कहनी पड़ेगी यहाँ पे परिश और यह बुक्ति राद वर्ड एप्सुलूट शिक्स पाइए अपसुलूट शिक्स बाइए बहुती बढ़िया शोड अप्सुलूट शिक्स फिर एक पर चाइए अमपायर का फैसला एक रन से सन्तुश्च होना पड़ेगा आठ बॉल दस रन कुपसूरत गैप में करन के साथ साथ गिंदो में नौरन साथ गिंदो में नौरन 61 रंस और अप्सुलेट क्लाउट 6 वार शॉर्ट वार अप्सुलेट क्लाउट 6 भाई मनेश माच को पूरी तरह से पलट दिया आए आपे बनीश ने छे गंदो में तीन रन की आवशक्ता अच्छे गंदो में तीन रनों की आवशक्ता है यहां पे और यहां पे विकेट चार गंदो में तीन रन नियू बट्समन संदेश चार गंदो में तीन रनों की आवशक्ता काफी रोमांचक मैच हो आए आपे रैक टाइटन्स और साउंड साइकल के बीच में फिर से एक बार एक रन के साथ तीन गंदो में दो रन तीन बॉल दो रन और ये खूपसवर फिल्डिंग वाड़ फिल्ड बाई संजय बहतरीन फिल्डिंग याँ पे दो गंदो में एक रन फिल्डिंग में कुछ चेंजेस कर रहे हैं और ये आप वाड़ वाड़ वेल प्लेड वेल प्लेड रख ताइटन्स ओन दाच प्लेडू झाल झाल